Welcome back to facts with OK. दोस्तों, आज की वीडियो जरा हटकर है। आज हम बात करने वाले हैं दो ऐसे मॉन्स्टर्स की जो अपने वक्त के एपेक्स प्रीडेटर्स हुआ करते थे, जो फूड चेन के टॉप में होते हैं, जिनसे बाकी सभी जानवर खौफ खाया करते थे। एक तरफ है दुनिया की अब तक की सबसे बड़ी शार्क जो ढाई करोड़ साल पहले समंदर पर राज करती थी और लगभग तीस लाख साल पहले दुनिया से एक्सटिंक्ट हो गई, और वहीं दूसरी तरफ है दुनिया का सबसे बड़ा सांप titanoboa, जो आज के एनाकोंडा का भी बाप था, जिसका दौर आज से छह करोड़ साल पहले ही खत्म हो गया। सो क्या हो अगर इनका आपस में टकराव हो जाए, कौन सा मॉन्स्टर दूसरे को पछाड़ कर रख देगा? देखते हैं आपका अंदाजा कितना सही होता है। अपने गेस कमेंट्स में जरूर बताएं और वैसे ही लगे हाथ चैनल भी सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों, वैसे तो इन दोनों में एक बात कॉमन थी, ये अपने इलाके के गुंडे हुआ करते थे जो किसी और को अपने इलाके में बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। अगर megalodon की बात की जाए तो कुछ साल पहले समंदर की गहराई में साइंटिस्टों ने सात इंच लंबे दांतों के फॉसिल ढूंढ निकाले। ये देखकर सब हैरान रह गए, क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ था कि इतने बड़े मॉन्स्टर का सच होने का सबूत मिलना। और जब उन दांतों से इस मॉन्स्टर के जबड़े को बनाया गया तो उसका आकार इतना बड़ा था कि उसमें तीन से चार इंसान आसानी से समा जाएं। megalodon अपने नोकीले दांतों के जरिए दस हजार से लेकर पंद्रह हजार किलोग्राम के प्रेशर के साथ हमला करते थे, जो लोहे को भी आसानी से काट सकते थे। megalodon दिखने में तो बिल्कुल ग्रेट व्हाइट शार्क की तरह लगते थे, लेकिन उनका शरीर आज के शार्क से तीन से चार गुना बड़ा होता था और ये बहुत ही तेज स्विमर्स हुआ करते थे। megalodon की खास बात ये थी कि ये अपने शिकार को दूर से ही भांप लेते थे और उसके आसपास भटक कर मौका मिलते ही उन पर हमला करते थे, लेकिन सामने से नहीं बल्कि साइड से, जिससे वो शिकार megalodon को नहीं देख पाता था। और वहीं अगर titanoboa की बात की जाए तो करोड़ों साल तक इस मॉन्स्टर के फॉसिल्स इंसानों से छुपे रहे और फाइनली दो हज़ार नौ में कोलंबिया के कोल माइन में खुदाई के दौरान बयालीस फीट लंबे सांपों के तीस फॉसिल्स का डिस्कवर होना पेलियंटोलॉजी की फील्ड को हिलाकर रख दिया, जो फॉसिल्स की स्टडी करते हैं, क्योंकि किसी ने नहीं सोचा था कि जमीन पर इतने बड़े सांप भी कभी हुआ करते थे। titanoboa सांप आज के एनाकोंडा के ही पूर्वज माने जाते हैं, लेकिन साइज में बहुत विशाल और तेज होते थे। ये बड़े से बड़े मगरमच्छ को भी आसानी से हजम कर लेते थे। titanoboa अपने शिकार को खाने से पहले अच्छे से जकड़ कर उसकी विंड पाइप तोड़ देते थे ताकि उसे आसानी से निगला जा सके। साइंटिस्टों का ये मानना है कि ये पानी में रहना पसंद करते थे, जो इन्हें बहुत ही अच्छा स्विमर बनाता है। अब सवाल ये है कि अगर पानी में कोई भी जीव इनसे महफूज नहीं था तो क्या ये megalodon पर भी भारी पड़ जाते? सबसे पहले titanoboa को megalodon का शिकार करने के लिए उसे जकड़ना होगा ताकि घुटन से उसे खत्म कर सके, लेकिन megalodon को जकड़ पाना लगभग नामुमकिन था, क्योंकि titanoboa करीब चालीस से पचास फीट के होते थे और वहीं megalodon कम से कम सत्तर फीट के। अब साइज में megalodon एक पॉइंट आगे है और अगर वेट की बात की जाए तो titanoboa ज्यादा से ज्यादा दो हज़ार किलो के हुआ करते थे, वहीं megalodon चालीस से पचास हजार किलो के होते थे। अगर देखा जाए तो कम से कम दस हाथियों जितना इनका वजन हुआ करता था। इस तरह megalodon दो पॉइंट्स आगे है।
Speed की अगर बात हो तो titanoboa लगभग पंद्रह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से स्विम कर पाते थे और वहीं megalodon आसानी से बाईस किलोमीटर पर आवर से स्विम करते थे। स्पीड का पॉइंट भी megalodon को ही जाता है। इससे ये बात समझ आती है कि अगर titanoboa किसी तरह megalodon को जकड़ भी ले तो फिर भी उसे जान से मारना नामुमकिन था। और वहीं titanoboa का इतना बड़ा शरीर ही उसके लिए माइनस पॉइंट बनता है, क्योंकि इतने बड़े शरीर को megalodon कहीं से भी कच्चा चबा सकता था। और megalodon के खतरनाक बाइट फोर्स की वजह से एक बार अगर titanoboa इसके जबड़ों की गिरफ्त में आ जाए तो फिर उसका बच पाना नामुमकिन था और वो आसानी से इतने बड़े सांप का कीमा बना सकता था। इससे ये बात तो साफ है कि titanoboa का megalodon से कोई मुकाबला नहीं। ये अपनी स्पीड, अपनी बाइट फोर्स, अपनी बॉडी साइज और वेट की वजह से आसानी से titanoboa का सफाया कर सकता था और वो सारे titanoboa को खाने के बाद भी megalodon की भूख नहीं मिटती। अब अगर रियलिटी में बात की जाए तो titanoboa छह करोड़ साल पहले रहा करते थे और वो megalodon के आने से पहले ही एक्सटिंक्ट हो गए, जिसका मतलब ये है कि इन मॉन्स्टर्स की आपस में लड़ाई कभी नहीं हुई, ये सिर्फ काल्पनिक है। दोस्तों, इसी तरह के दिलचस्प वीडियोस आप देख सकते हैं अपने एंड स्क्रीन पर। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कर facts with ok को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। Till then stay safe.